आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं WordPress का Dashboard Overview असलाव विकुम फ्रेंड्स आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं WordPress का Dashboard Overview लास्त लेक्ष्छर के अंदर हमने देखा था किस तरह से आप WordPress इंस्टॉल कर सकते हैं manually और three step के साथ automated software को use करते हुए तो चले आज हम देखते हैं कि किस तरह से आप WordPress का dashboard का overview लेते हैं और उसकी तमाम चीज़ें हम detail के अंदर discuss करेंगे तो चले चलते हैं computer screen के ऊपर और मजीर इस course को आगे वड़ाते हैं तो यहां पर देखें हमारे पास यह topics हैं तमाम जो dashboard के अंदर options हैं हमारे पास wordpress के अंदर उन सब को हम बारे-बारे discuss करेंगे तो चले एक general overview ले लेते हैं dashboard का चलते हैं wordpress की जानिव जो कि हमने लास्टाम इंस्ट्रॉल किया था यहां पर आप देख रहे हैं हमारे पास यह back-end है और इसका interface इस तरह से है और अगर मैं इसको इसका front-end आपको दिखाऊं तो यहां पर देखें आप back-end और front-end से क्या करनी है डिलीट करनी है यह कोई भी चीज जो है वो चेंज करनी अपडेट करनी है तो वो back-end से होती है जो कि हमारे पास यह वाला एरिया है इसके ओपर जो यूजर्स है नॉर्मल जिन्हें कोई भी इन्फॉमेशन जो हमारी वेबसाइट पर विजिट करते हैं उनको यह वाला एरिया नजर आएगा और इसके ओपर आके वो जो भी हमारी जिसकी भी मुतलिक हमारी वेबसाइट होगी उसके अबाउट कॉंटेंट देखेंगे या कुमेंट करेंगे या हमारे आर्टिकल्स पढ़ेंगे या हमारे बिजनिस के रेलिमेंट जानेंगे तो यहां पर हमारे पास देखें कुछ उपर की तरफ कुछ ऑप्शन्स हमारे पास आ रहे हैं राइट साइड की तरफ कुछ ऑप्शन्स हैं यहां पर हमारे पास यह डैश्पूर्ट को ओवर्वियू है और लेफ्ट साइट पर कुछ ऑप्शन्स हैं जो कि बहुत ही इंपोर्टन्ट ऑप्शन्स और इनके बारे में हम डिटेल के अंदर बात करेंगे तो चले नेक्स लेक्चर के अंदर हम बारी बारी एक एक चीज को डिसकस करना स्टार्ट करेंगे तो मिलते हैं शाला नेक्स्ट लेक्चर के अंदर तिल देन कीप लेर्निंग कीप एक्स्प्लॉरिंग अल्हाफीज